चंद्रपुर जिले के घुग्घूस के ग्रामीणों ने नगर परिषद की मांग को लेकर ग्रामीण पंचायत चुनावों का बहिष्कार का ऐलान किया है। ग्राम पंचायत चुनाव से ठीक पहले घुग्घूस की राजनीति में दिलचस्प मोड़ आया है। दरअसल पूर्व में घुग्घूस को नगर परिषद बनाने का प्राथमिक अधिसूचना जारी हुआ था, जिससे घुग्घूस परिसर में खुशी की लहर दौड़ पड़ी थी और घुग्घूस के नागरिक बेसब्री से नगर परिषद बनने का इंतजार कर रहे थे। और घुग्घूस शहर के राजनेता ये दावा कर रहे थे कि तेईस दिसंबर ग्राम पंचायत चुनाव का नामांकन भरने की तिथि के पहले ही घुग्घूस को नगर परिषद का दर्जा मिलेगा और सरकार व प्रशासन से अंतिम अधिसूचना जारी होगी।
घुग्घूस ग्रामपंचायतच्या प्रांगणामध्ये आज या शहरातल्या सर्व पक्षीय प्रमुख पदाधिकाऱ्यांची बैठक झाली, ज्यामध्ये भारतीय जनता पार्टी, काँग्रेस पक्ष, राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्ष, Shiv Sena, B R S P, R P I, B S P, young Chanda brigade सोबतच अनेक सामाजिक संघटनांची आज या ठिकाणी बैठक झाली.
लेकिन 23 दिसंबर नामांकन के दिन आने के बाद भी प्रशासन व सरकार से कोई अधिसूचना जारी नहीं हुई, जिससे नगर परिषद बनने का सपना टूट गया। घुग्घूस क्षेत्र के लोगों में मायूसी छा गई है और सरकार व प्रशासन की सुस्त कार्य प्रणाली लेकर ग्रामीणों में रोष व्याप्त है। ज्ञात हो, लंबे समय से क्षेत्र ग्रामवासियों ने नगर परिषद दर्जा देने की मांग की थी। आम लोगों के सपने टूटते देख आनन फानन में सभी राजनेता एकत्रित हुए और काफी देर तक मंथन किया, एक दूसरे के विचारों को व्यक्त किया और ग्राम पंचायत चुनाव का बहिष्कार का फैसला लिया गया। कोई भी राजनीतिक दल अपना उम्मीदवार न उतारने का फैसला लिया गया। यही नहीं, पूर्व में चुने गए जिला परिषद सदस्य व पंचायत समिति के सदस्य स्वेच्छा से अपना इस्तीफा देने का ऐलान भी किया। इस दौरान मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे को पत्र लिखकर ग्राम पंचायत चुनाव रद्द कर तत्काल घुग्घूस को नगर परिषद का दर्जा देने की मांग की है।